तीन वर्षों तक दुनिया को बरबाद करने वाला करोना भी सिर उठा रहा है भारत में छे लोगों की मौत एक ही दिन में हुई है सैकड़ों नए के साथ चुके हैं दुनिया में अकरीब सत्तर लाख लोगों की जान लेने वाला वाइरस नई शकल लेकर आया है केरल और करनाटक से बूरी ख़बर है राजस्थान और दिल्ली हाई अलर्ट पर है कोरोना के नए वेरियंट को लेकर डर बहुत जादा है कोरोना के नए वेरियंट जी एंट पॉइंट वाइंट काफी तीरी से फैल रहा है इस वेरियंट ने टेंशन बढ़ा दी है कोरोना के नए जे इन डॉट वेरियंट ने बहुत देजी से अपने पैर पसारने शुरू कर दिये है भारत में इस वेरियंट के अब तक 21 मरीज सामने आए हैं लेकिन सिर्फ भारत ही नहीं अमेरिका, बिचेन और चीन तक ये वेरियंट लोगों को बिमार करता जा रहा है भारत से पहले कोरोना का नया वेरियंट जेन डॉट वन अब तक 40 देशों में फैल चुका है अगर ये बेकाबू हुआ तो दुनिया भर में 2020, 2021 और 2022 जैसी तबाही मचा सकता है जब दुनिया ने साल का जश्र मनाने की तरफ बढ़ रही है तब कोरोना का नया वेरियंट तबाही मचाना चाता है भारत में 24 खंटे केंडर 3600 से जादा किसाए है और इनमें केरल से सबसे जादा मामले है स्वास्थ मंत्री मंसुक मांडविया ने नए केस को लेकर समीर छकी है उन्होंने राज्यों से कहा है कि अलर्ट हो जाएं क्योंकि कोरोना अभी खत्म नहीं हुआ है भारत में लागातार बढ़ रहे कोरोना के केस साबित करते हैं कि कोरोना लौट रहा है केंद्रिय स्वास्थ मंत्री मंसुक मांडविया ने लोगों से एहत्यात बरतने के लिए कहा है हाला कि लोगों के मन में कुछ सवाल है लोग जाना चाहते हैं कि नए वेरियंट कितना खत्रनाक है जे एन वन में क्या लक्षन देखते हैं करोना के नए वेरियंट के खत्रे को देखकर राज्यों के अस्पताल अलर्ट है वो इसलिए क्योंकि 2020 के बाद दुनिया ने इससे सबसे बड़ी तबाही देखी दुनिया ने लाखों मौत देखी एशिया से लेकर यूरोप और अमेरिका तक चर्मराते हुई अस्पताल देखी लॉकडाउन देखा और अर्बो का कारोबार ठप होते देखा नौकरियां जाते देखी लोगों के जिन्दकी तबाह होते देखी ये सब एक वाइरस ने किया और अब 2024 की शुरुआत भी इसी वाइरस से हो रही है केरल, महराश्र, करनाटक और जारखंड इन राज्यों में रोजाना आने वाले मामलों में तेजी से बढ़ता रही है यही कारण है कि केंद्र सरकान ने इन राज्यों को खास तोर पर चौकनना रहने को कहा है 2019 से लेकर अब तक करोना वाइरस लगातार अपना रूप बिदल रहा है बार-बार उसके नए वेरियंट सामने आ रहे है JN.1 वेरियंट भी एक नया वेरियंट है जो Omicron strain से निकला है JN.1 वेरियंट का पहला मरीज एरोप के देश लगजंबर्ग में मिला था वहाँ से फैलते फैलते सितंबर में JN.1 वेरियंट अमेरिका पहुंचा data to suggest that this variant JN.1 is more severe or it's going to cause more pneumonia or more death ऐसा कोई डेटा नहीं है Corona के लिए वेक्सिन तो गना ली कि लेकिन ये वाइरिस को रीतरा खत्म नहीं हुआ है दुनिया को इस वाइरिस के साथ जीना पढ़ रहा है वक्त वक्त पर इसके नए वेरियंट आते जा रहे हैं और तबाही का खत्रा बढ़ने लगा है Corona के नए वेरियंट JN.1 को लेकर जो खबरे सामने आ रही हैं वह बेहत चौकाने वाली है विश्रशक्यों ने लोगों से फिर से चेहरे पर मास्क लगाने और फीड भरवारे इलाके में जाने से बचने की सलाह दी है हलाकि आने वाले दीनों में 25 दिसंबर यानि क्रिसमस और एक जनवरी को लोग नए साल के जश्क में ढूबने की तयारी कर रहे हैं ऐसे में माना जा रहा है कि आगे करोना की वजह से हालाद बिगड भी सकती है अमेरिका की स्वास्थ एजेंसी ने बताया कि वहाँ जितने करोना मरीज हैं उनमें 15 से 29 प्रतिश्रत को बिमार करने वाला यही जेन.1 वेरियंट है अमेरिका के साथ चीन और बिचन में भी जेन.1 वेरियंट ने लोगों को अपनी छपेट में लेना शुरू कर दिया है हाला कि डबलू एचो ने साफ किया है कि घवराने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मवजूदा वेक्सिन जेन.1 वेरियंट के खलाफ कारगर है लेकिन फिक्र तो है और घवराहट भी है दुनिया में कोई ऐसी जगनी ही है जहां कोरोना ने पैर ना पसा रही हो इस वक्त भारत में भी कोरोना फिर से बड़ा खत्रा बन सकता है इससे इनकार नहीं किया जा सकता देखे अब जो अंकड़े में आपको दिखाने जा रहे हैं उन्हें ध्यान से सुनिएगा ध्यान से देखेएगा और ध्यान से समझ जीएगा भी क्योंकि ये कोरोना को लेकर अंकड़े हैं क्योंकि कोरोना फिर जान लेने लगा है और इसका असर दक्षन भारत में सबसे ज पड़ा है और जानगवानी पड़ी है किसकी वजह से कोविड की वजह से वही करनाटक का भी जिकर कर लेते हैं ये देखिए कोविड आप यहां पर देखिए किस तरह से दो लोगों की जान ले चुका है वो कोविड वो कोरोना जो हमें लग रहा था कि हमारे और आपके बीच में नहीं है लेकिन एक बार फिर से उसकी दस तक यहां पर सामने आई पंजाब की तरफ आप देखिए पंजाब में देखेंगे तो एक की जान यहां पर कोरोना की वजह से जा चुकी है यह वो फैक्ट्स है जिसे समझना इसले जरूरी हो जाता है ताकि यह आंकड़े किसी उठा लिया है ठीक ऐसे ही हालात 2019 के दिसंबर में थे साल बदल रहा था 2020 की शुरुआत हो रही थी तब भारत तो नहीं लेकिन चीन के बाद करोना यूरोप समित कई और देशों में फैलने लगा था मार्च और अपरेल आते यूरोप में इतनी मौत होने लगी कि कबरिस्त लेकिन कई और सुबह हैं जहां की रिपोर्ट अब धीरे धीरे चिंता में डाल सकती है मौजूद है वही पर आगे बढ़ते है करनाटक में 92 केस अब तक सामने आ चुके हैं कोरोना के यानि और ज्यादा साथान होने की जरूरत है आगे बढ़ते हैं देखिए तमिलनाडू में 89 केस इस वक्त कोरोना के मौजूद है यह एक्टिव केस हम आपको बता रहे हैं जि गुजरात देखिए मेरे पीछे गुजरात में 23 कोरोना के मामले इस वक्त मौजूद है यानि 23 लोग इस वक्त कोरोना का सामना कर रहे हैं उनकी रेपोर्ट जो है वो पॉजिटिव यहां पर आ चुकी है गोवा जहां पर लोग अमुमन इन दिनों बेहत जा भी रहे हैं क् सामने की फेस्टीव सीजन भी है ऐसे मेंगोवा में 19 केस अब तक कुवड के आ चुके हैं यह वो राज्जे हैं जहाँ पर कुरोना के मामले sामने आते जा रहे हैं ते लंगाना कभी जिकर अभी भले ही अंकड़ा को कम लग रहा होगा महस्तीन यहाँ पर मरीजों की संक्या है लेकिन यकीनन यह बढ़े ना इसलिए फिर से हम आपको यह पूरा फैक्ट दिखा रहे हैं इस मैप को आप गौर से देख लीजे यह भारत का यह पूरा भारत है जहाँ पर यह वो राज्य सामने आये है करनाटा, गोवा, तमिलनाड, उतलंगाना, केरल, महराष्ट, गुजरात, पंजाब यह वो मामले हैं जहाँ पर मामले बढ़ते जा रहे हैं सबसे उपर भी देख लीजे जम्मू कश्मीर दो मामले आ चुके हैं अभी फिलाल बहुत कम यह अंकड़ा लग रहा होगा लेकिन दो से किस तरह से यह ना बढ पूरा मैप आप गोर से देख लीजे, नांकड़ों को आप देख लीजे, क्योंकि साथधानी बरतनी जरूरी है, कोरोना के जो नियम काईदे कानून हमने समझे थे, उसे दोबारा से बरतना बेहत जरूरी हो जाता है, राज्यवर तरीके से सरकार एक्टिम मोड पर है, इस कोरोना से बड़ी तबाही हुई थी, दिल्ली से लेकर महराश्र और गुजरात से लेकर मत्रदेश और उत्तरप्रदेश तक हालात बहुत ज़्यादा खराब थे, कोरोना को रोकने के लिए बड़ी तैयारी की गई, लेकिन जिस वाइरिस ने पूरी दुनिया को निगल लि कोई तिंता जनक सिती नहीं है, पूरी समिच्छा हुई है, उत्रप्रदेश राज में कलकुल पांच मरीज थे, और सभी मरीज घर पर ही है, और कोई पैनिक जिसी सिती नहीं है नए वेरियंट को लेकर अवी तक कहा गया है कि इससे बहुत ज्यादा घवराने की जरूवत नहीं है, लेकिन कुछ राज्यों में वही मौतों के बाद जाहिर तोर पर डरका माहौल तो है कि ये कहीं कोई बड़ी मुश्किल ना खड़ी कर दे दुरिया में करोना वापसी करना चाहता है, चालिस देशों में ये पहले ही नया वेरियंट पहला चुका है, भारत में भी धाई हजार से ज़ादा की सोच के ही, सवाल है कि केंद्र और राजिस सरकारों की तैयारी क्या है बहारत में आँक दिसंबर का पहला मामला सामने आये था तब केरल की 89 साल के महिला से संक्रामित हुई थी जिसके बाद केरल के पड़ोसी राज लोस्ट पर हो गए थे अभी तक भारत में जो करोना के एक्टिव केस हैं उनमें 90% से ज्यादा मरीज अपने घर में ही रहकर इलाज करा रही है यानि उनको अस्पताल में भरती कराने की नौबत नहीं आई WHO ने कहा कि मौझूदा वेक्षिन इस नए वेरियंट पर कारदध है लेकिन लोग साउधानी जरूर बरते भीड़ भाड़वाले इलाके इस वेरियंट के फैलने में मदद करेंगी इसमें कोई शक नहीं नए जेन.oton one वेरियंट के लख्षर भी कोरोना के बाके वेरियंट कीता रही है जेन.oton की चपेट में आने पर सांस लेने में परिशानी होती है हलका बोखार चड़ता है मरीज को तेज खांसी भी हो सकती है नाक बंद हो सकती है गले में खराश रहती है नाक बहती भी है, सीर में दर्द रहता है, पेट खराब भी हो सकता है और मरीज को दस्त भी लग सकते ही भारत में आये नए वेरियंट जैन वन में इंफ्लूंजा जैसी बिमारी के लक्षन दिखें ये लक्षन नए है, इन में बुखाराना, बदंदर्द, खांसी और ठकान जैसी बाते सामिले बिमार होकर दवा खाने से हमेश्चा बहतर होता है कि सक्ष अनुशासन में रहकर बिमारी से बचे इसलिए पंजाब और हरियाणा की राजधानी, चंडीगड में प्रशासन ने बड़ा फैसला लिया है चंडीगड में लोगों को मास्क लगाने की सलाह दे गई है साथ ही कहा गया है कि लोग पीड भाड़वाले इलाकों में जाने से बचे सरकार का कहना है कि JN1 वेरियंट पर रिसर्च जारी है और अभी कोई बड़ी जिंता की बात नहीं है भारत में JN1 वेरियंट वाले केस का कोई समू नहीं मिला यानि बड़ी तादाद में केस नहीं मिले है इस नए वेरियंट को लेकर सभी मामले हलके पाएगे और मरीज बीना किसी जटलता के ठीक होगे लेकिन डर तो बना हुआ है इस वक्त मास्क साफ सफाई संक्रमट से वाइरस से बचा जा सकता है यही करोना से लड़ाई का सही जरिया है राजस्थान में भी इस वक्त करोना के मरीज है जो भरतपूरा और चुन्जनू के अस्पताल में भलती है राजस्थान अलर्ट पर है जैपूर के सवाई मान सिंग अस्पताल में नियू जैटिन इंडिया की टीम पहुँची तो ज़्यादा था लोग बीना मास्क के नजर आए कुछ लोगों को पता ही नहीं था के राजस्थान में भी करोना फेलना शुरू हो गया है महीं जिन लोगों को जानकारी थी वो भी इसे लेकर गंभीर नहीं है हाला कि कई लोगों ने मास्क पहन कर साउधानी भी जैपूर के SMS अस्पताल पहुंचा हूँ और यहाँ पर आप देखे कि मरीज आ रहे हैं जाहिर दोर पर दिखाने के लिए और यहाँ पर आप देखे कि मास्क बेशने के लिए भी यहाँ पर अब मास्क देते वे नजर आने लगे इस वक्त करोना को लेकर दिसंबर बहुत एहम है दिसंबर में अगर खुद को बचा लिया तो नए साल में भी सुरक्षित रहेंगे और हम अपने आस पास रहने वालों को भी बिमार नहीं करेंगे इसलिए वाइरिस के संक्रमट से बचने के लिए जो ही तरीके हैं उसे अभी से इसी वक्त से अपने उपर लागो कर दिखे